SureShot Formula के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब का बटन दबा के सब्सक्राइब करें और घंटी को दबा के सेव करें रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए।
सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे काम रूपिणी विद्यारंभम करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। ओम जय मां सरस्वती। नमस्कार दोस्तों, SureShot Formula dot com में आपका स्वागत है और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। 7 अगस्त 2022 रविवार का दिन है, दोपहर के 3 बज रहे हैं, वीकेंड है और हम तैयारी कर रहे हैं आने वाले हफ्ते की। आपको इंतजार रहता है मेरे इस weekly analysis, weekly special video में, जहां पर मैं आपको आने वाले पूरे हफ्ते का व्यू एक 10-15 मिनट की वीडियो में दे देता हूं। बस आपको करना केवल इतना होता है कि अपने हाथ में एक पेन और पेपर या मोबाइल पर टेक्स्ट खोल के रखना होता है, जहां पर कि आप इन लेवल्स को नोट कर सकें, इनको लिख सकें और जब आप इनको लिखेंगे, सही से समझेंगे, पूरे वीडियो को देखेंगे तो उसका मिलेगा आपको फायदा। आप या तो पैसा बचाएंगे या बढ़ाएंगे, पैसा गवाएंगे नहीं, ये मेरी बात आप लिखकर ले लीजिए। दोस्तों, वीकेंड में तो मैं आपके लिए स्पेशल वीडियो ले आता हूं, लेकिन बाकी के दिनों में आप कैसे अपडेटेड रह सकते हैं, कैसे हमारे साथ जुड़े रह सकते हैं, इसी के लिए हमने बनाया है SureShot Formula फैमिली, यानी आपका और मेरा परिवार। 100% फ्री है ये ग्रुप, कोई भी ज्वाइन कर सकता है। लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, कोड आपके सामने है और उसके अलावा नाम है SureShot Formula फैमिली। करना क्या है आपको, केवल जाकर टाइप करना है टेलीग्राम में और ये ग्रुप आपके सामने आ जाएगा। आप उसको ज्वाइन कर लीजिए, उसका पार्ट बन जाइए और बनाइए मुनाफा हमारे साथ। यहां पर जुड़ के सारे अपडेट्स आपको मिलेंगे, कोई चार्जेस पे नहीं करने पड़ेंगे। तो बिना समय गवाए अब चलते हैं हम आगे के मेन हिस्से पर, जहां पर हम आपसे बात करेंगे चांदी के बारे में। नहीं हुआ ये लेवल पार, अब मचेगा हाहाकार। दोस्तों, अगर आप रेगुलर मुझे वॉच करते हैं तो SILVER में मैंने कुछ नीचे लेवल्स बताए थे सपोर्ट के, मार्केट ने उन्हें ब्रेक नहीं किया। फिर मैंने पिछले हफ्ते में आपको ऊपर का लेवल बताया था, वो भी मार्केट ने ब्रेक नहीं किया। और मेरे कहने पर मत जाइए, हमेशा उसको परखिए, उसको देखिए, उसको डबल चेक करिए। तो इस वीडियो के आई बटन पे मैं पिछला जो मैंने SILVER के वीडियोस बनाए हैं उनका लिंक दे रहा हूँ, जाइए उनको क्लिक करके देखिए। देखिए जो बात मैंने कही थी वो 100% सही हुई है या नहीं हुई है। कुछ नहीं करना है, कोई दिमाग नहीं लगाना है, कोई मेहनत नहीं करनी है, सिंपल लिंक पे क्लिक करना है, आपको वो वीडियो मिल जाएगा। और उस वीडियो में जाकर देखिए ऊपर में SILVER का क्या रेजिस्टेंस दिया था, मैंने क्या बोला था पिछले हफ्ते, पिछले सैटरडे को मैंने वीकली लेवल क्या बोला था और क्या मार्केट वहीं से घूमी है। और उसके बाद जब ये वीडियो आप आगे देखेंगे तो आपका भरोसा और बढ़ जाएगा हमारे ऊपर। जो रेगुलर हैं, जो वॉच कर रहे हैं मुझे पिछले 10-12 साल से, उनको पता है कि जो भी कुछ मैं कहता हूं वो तथ्यों के आधार पे कहता हूं, चार्ट के आधार पे कहता हूं, एनालिसिस के आधार पे कहता हूं, हवा में बात नहीं करता। और जो कुछ मैंने टेलीग्राम पे कहा है, अगर आपको भरोसा ना हो तो अभी भी मौका है, जाइए इस टेलीग्राम चैनल को खोलिए, देखिए CRUDE में, COPPER में, GOLD में, SILVER में, ALUMINIUM में, ZINC में हमारी क्या प्रेडिक्शंस थी, क्या हमने बोला था और मार्केट में क्या हुआ, कैसे हमने लोगों का लाखों रुपया बचाया और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। केवल और केवल टेलीग्राम पर आके हमने लाखों रुपया सेव किया है लोगों का। कैसे सेव किया है, ज्यादा जानकारी के लिए आपको वहां जाना पड़ेगा, वहां पर देखना पड़ेगा, जाकर चेक करना पड़ेगा। तो जाइए एक बार चेक करिए और मुझे अपडेट करिए, मुझे इन्फॉर्म करिए उसके बारे में। चलिए अब हम वापस आते हैं और बात करते हैं GOLD SILVER के बारे में, यानी सॉरी GOLD के बारे में। तो GOLD में, सॉरी मैं माफी चाहूंगा, थोड़ा सा कुछ और देखने के चक्कर में मैं कंफ्यूज हो गया था SILVER के बारे में। ये वीडियो है SILVER के बारे में, तो हम SILVER के बारे में बात करेंगे। I am sorry for that, for little bit of confusion. So silver में हमें क्या लगता है, क्या करना चाहिए, आगे क्या हो सकता है? तो सबसे पहले हम वीकली चार्ट को देखते हैं और समझते हैं कि हुआ क्या है चांदी के अंदर। देखिए ये है वीकली कैंडल, और जैसा कि नॉर्मली हो रहा था, ये वीकली कैंडल भी बहुत बड़ी नहीं है, हाई है अट्ठावन आठ सौ का और लो है छप्पन छह सौ का। अट्ठावन आठ सौ और छप्पन छह सौ ये है एक रेंज। तो मार्केट क्या सबसे पहला रेजिस्टेंस बन जाएगा अट्ठावन हजार आठ सौ, जो कि हाईएस्ट कैंडल थी इस वीक की। और अगर उसके ऊपर मार्केट निकलने में सक्षम हो जाती है, सफल हो जा, तो वीकली का एमा जो है वो हमारा रेजिस्टेंस बन जाएगा उनसठ हजार पाँच सौ। दो रेजिस्टेंस बहुत है, मुझे नहीं लगता उसके ऊपर मार्केट अभी जाएगी, at least for this week, until unless something big will come in. तो वो आएगा तो मैं आपको बता दूंगा। नीचे में अगर हम सपोर्ट की बात करते हैं तो जो नियरेस्ट सपोर्ट हमें देखने के लिए मिलेगा वो होगा छप्पन हजार के आसपास। जी हाँ, फिफ्टी सिक्स थाउजेंड को आप ध्यान में रखिए, एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो सकता है मार्केट के लिए आने वाले हफ्ते में। अगर छप्पन हजार नीचे में ब्रेक कर जाता है, अगर छप्पन, देखिए ये छप्पन हजार क्यों इंपॉर्टेंट है इसको समझिए आप, ये इसलिए इंपॉर्टेंट है, पहले ये सपोर्ट बना, बाद में ये रेजिस्टेंस बन गया, अभी दोबारा ये सपोर्ट बन जाएगा और प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है कि मार्केट हमें छप्पन हज़ार के लेवल पर देखने के लिए मिल जाए। छप्पन हज़ार अगर मार्केट तोड़ देती है, उसके नीचे सस्टेन कर लेती है, उसके नीचे ट्रेड करना स्टार्ट कर देती है, तो फिर मार्केट नीचे में चली जाएगी पचपन हज़ार सात सौ तक। तो ये दो सपोर्ट नीचे में याद रखिए और दो रेजिस्टेंस जो मैंने आपको ऊपर में बताए हैं उनको आप समझ लीजिए। ओवरऑल अगर आप आउटलुक की बात करेंगे तो मार्केट रेजिस्टेंस सस्टेन नहीं कर पा रही है। अगर एक बार मैं अट्ठावन आठ सौ की बात को छोड़ दूं तो अट्ठावन चार सौ के ऊपर भी मार्केट नहीं जा पाई है। तो एक दिमाग में एक लेवल बना लीजिए, घुसा लीजिए, उसको समझा दीजिए। जो भी शॉर्ट में है, जो लॉन्ग में है, जो ऊपर से फंसे हैं, लॉन्ग करने की सोच रहे हैं, जिन्होंने एवरेज कर रखा है, एवरेज करने की सोच रहे हैं, वो इस बात को याद रखें, अट्ठावन हजार चार सौ, fifty eight thousand four hundred will be a very crucial and make or break level. But ये कोई घंटे दो घंटे के लिए नहीं। The market should close above that level, market should close above that level, market should close above that level. Hindi में उसके ऊपर चांदी का बंद होना बहुत जरूरी है और कॉन्जिक्यूटिव क्लोजिंग मिलनी चाहिए, एक या दो। ऐसा नहीं कि वहां से हमें एक रिवर्सल कैंडल मिल जाए, रिवर्स हैमर कैंडल मिल जाए, नहीं, वहां पर क्लोजिंग होना बहुत जरूरी है। जैसे ये रिवर्स हैमर कैंडल थी, देखिए ये वाली रिवर्स हैमर, हैमर कैंडल भी कह सकते हैं इसको, और नहीं ये रिवर्स हैमर ही थी। और फिर आप उसका असर देखेंगे, मार्केट इज रेजिस्टेंस। देखिए जब हम, मैं अपने क्लाइंट्स को भी ये बात बोलता हूँ, आपको भी बोल रहा हूँ, हर आदमी को मैं ये बात बोलता हूँ कि जब भी मार्केट चल रही होती है वहां पर किसी चीज को प्रेडिक्ट करके उस पर स्टैंड करना बहुत मुश्किल होता है। एज अ सर्विस प्रोवाइडर हमारे लिए भी, एज अ एजुकेटर हमारे लिए भी, और एज अ ट्रेडर आपके लिए वो और मुश्किल होता है। बट पैसा वही कमाता है जो खड़ा रहा, जो सॉरी टिका रहा, जो अपने पथ पर लाख मुसीबत आने में मिली सफलता जग में उसको जीने में मर जाने में। The same thing happens in market as well. Market makes you realise that you are wrong all the time. Market हमेशा आपको ये एहसास कराती है कि आप गलत हैं, लेकिन, लेकिन आपको मार्केट के उस ट्रैप से बचना है, आपको मार्केट के उस ट्रैप से बचना है, उस ट्रैप में नहीं फंसना है, नहीं तो आप सब कुछ गवा बैठेंगे। So you don't need to get into this trap, you need to be very clear and punctual about your levels. अगर आपने कोई भी ट्रेड सोच समझ के ली है तो आपको उस पर स्टैंड करना चाहिए। SILVER में मैं अभी भी जो मैं पहले कह रहा था, मैं वो बात अभी भी दोहराना चाहता हूं। SILVER में मजबूती की जगह आप उसको एक बाउंस बैक कह सकते हैं, क्योंकि जो गिरावट थी, देखिए वो फिनोमिनल गिरावट थी, फिनोमिनल मतलब अगर आप एक बड़े चार्ट पे देखेंगे तो मार्केट ने ये हाई बनाने के बाद लगभग लगभग गिरावट एक तरफा दी थी।
ये भी एक मीनिंगफुल, इसको आप पुल बैक नहीं कह सकते ना, ये मीनिंगफुल पुल बैक था बिकॉज कॉन्टिन्यूएशन नहीं हुआ। इन दो कैंडल के बाद इस चैनल, ये स्ट्रैंड का कॉन्टिन्यूएशन हमें मार्केट में देखने के लिए नहीं मिला। So we can not term this as a trend shift, that can be a pullback and we need to look it into from the same perspective. हमें इसे देखना भी उसी तरह से चाहिए कि अभी ये एक टेम्पररी पुल बैक हो सकता है जब तक 58,000 और 58,400 नहीं, मल्टीपल रेजिस्टेंस है। 58,000 से 60,000 के बीच में मार्केट ने नीचे आते समय बहुत कंसोलिडेशन दिया था। ये देखिए, ये पूरा का पूरा अगर आप चार्ट को देख सकें पिछले, ये देखिए, ये, ये वाली जो लाइनें आपको तीन दिख रही हैं, ये तीन लाइनों को देखिए तो 58 से 60,000 के बीच में मार्केट ने ठीक ठाक कंसोलिडेट किया था। अब ये बहुत बड़ा सप्लाई जोन, ये जितना बड़ा डिमांड जोन था ना दोस्तों, उससे बड़ा ये सप्लाई जोन बन चुका है। तो बहुत कॉशियस रहिए। 58,000 से 60,000 के बीच में ये बैंड कई बार आपकी सारी स्ट्रेटजी को गलत साबित कर सकता है। तो आ, मेरा एक क्रक्स या मेरा कंक्लूजन यही होगा, बहुत ज़्यादा तेजी को लेके यूफोरिक नहीं होना है। अट्ठावन हज़ार चार सौ, अट्ठावन हज़ार नौ सौ, उनसठ हज़ार तीन सौ, उनसठ हज़ार आठ सौ, उनसठ, साठ हज़ार, ये पूरा जो जोन है मल्टीपल रेजिस्टेंसेस से भरा भरा हुआ है। वहाँ पे कई सारे सांप हैं जो इस लूडो में बैठे हुए हैं, जिसमें से अगर कोई भी डस लेगा तो मार्केट वहाँ से एक तरफा गिर के जहाँ से चली थी वहाँ तक उसे पहुँचने में टाइम नहीं लगेगा। So be cautious, be careful, then only you can make money. तो ये था हमारा डिटेल्ड एनालिसिस, वीकली एनालिसिस। कम शब्दों में चार्ट के माध्यम से मैंने आपको दिखा दिया, बता दिया, समझा दिया। वीडियो अगर अच्छा लगा हो, टू द पॉइंट लगा हो, मजा आया हो, तो इसको लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों। और उससे जरूरी बात, हमें टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल है SureShot Formula family, SureShot Formula family, मेरा और आपका SureShot Formula परिवार। तो यहां पर आपको हमारे साथ जरूर रहना है, एंजॉय करना है, पैसा बनाना है और साथ ही साथ सबसे जरूरी कॉन्फिडेंस और नॉलेज गेन करना है। अब वीडियो को लाइक करिए, जितने ज़्यादा लाइक होंगे उतनी जल्दी GOLD का भी डिटेल्ड एनालिसिस आपके लिए लेकर आऊंगा। और अगर आप लोग मुझे कहेंगे, कमेंट सेक्शन में बताएंगे, तो एनजी CRUDE COPPER ZINC का भी वीडियो ले आऊंगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।